बाबू, तू मन्ने पायलट बना देगा? मैं ना हवाई जहाज उड़ाया करूंगा। मेरा पायलट बनने बहुत घणा जी कर। अरे तू बैठ के पढ़ ले, न चलाया तो टिकता कोना, बनेगा पायलट यो। तेरे बाप दादे ने चलाया था हवाई जहाज, कोई डक्का तो देखना ही बनेगा पायलट। ये डायलॉग आमतौर पर घरों में सुनने को मिलते हैं, जबकि होना ये चाहिए, बालक का दिलचस्पी देखो, खेल में से, पढ़ाई में से, किसी दूसरे काम में से, उससे अनुसार तो वो आगे बढ़ेगा जिंदगी में। अपनी खीज बालकां पर तारण का घणा ही करड़ा रिवाज है अपने तो। अपने पूर्व राष्ट्रपति, मैं तो कहूँगा अद्भुत राष्ट्रपति एपीजे कलाम साहब अपनी जीवनी में लिखें कि जब मैं डायरेक्टर था ना डीआरडीओ में, मेरी टीम का जो सबसे बढ़िया साइंटिस्ट था वो एक दिन मेरे पास आया, कहता सर मैं पायलट बनना चाहता हूँ, वैज्ञानिक नहीं रहना चाहता, रिजाइन करना चाहता हूँ। एप्लीकेशन लिख के कलाम साहब की टेबल पर धर गया। जब म्हारे बाबुआ जिसा होता ना तो बेरा ना के के सुनाता। और पता कलाम साहब ने क्या कहा? अगले दिन आया तो उसने शाबाशी दे के कहने लगा, बहुत बढ़िया, और जब तू पायलट बन जाएगा ना, मैं सबसे पहला आदमी तेरे हवाई जहाज में बैठ के उड़ूंगा। और वो उड़े भी। प्रोत्साहन का इतना ज़्यादा फर्क पड़ा है। और वो प्रोत्साहन जब माँ बाप और टीचर से मिलता है ना, तो इंसान बुलंदियों को छूता है। पर यह हमारी बात समझ में आती कोन्या। और कोई मेरे ते तो पूछे ना, तो हमारे यहाँ तो बहुत सारे ऐसे पेरेंट्स हैं, माँ भी बाप भी, जिन्हें न्यू बेरा ही नहीं माँ बाप की चीज़ हो है और बालक के साथ किस तरह से बिहेव करना चाहिए। सच में पेरेंटिंग की ट्रेनिंग की ज़रूरत सबसे ज़्यादा है आज के समाज में। जब माँ बाप ने नहीं पता क्या हैगा तो बालका ने क्या सिखाऊंगे? अपने बच्चों को प्यार से समझाना चाहिए, उनकी हर जिज्ञासा को शांत करने की कोशिश करनी चाहिए और उनको इतना उत्साहित करो, इतना उत्साहित करो कि वो बुलंदियां छुएं। न्यू नहीं कि मैं डॉक्टर नहीं बना तो बालकां के नाक में दम रखूंगा, मैं इंजीनियर नहीं बना तो बना के छोड़ूंगा। नहीं, यह थ्योरी हमारी बिल्कुल गलत है।